जय श्री कृष्णा दोस्तों, आज मैं बनाने जा रही हूँ गाजर का हलवा। गाजर का हलवा तो हम सभी का बहुत ही फेवरेट होता है और इसे बनाना भी बहुत ही आसान होता है और हम इसे बहुत ही कम इंग्रेडिएंट से बनाएँगे जो हमेशा घर में अवेलेबल होता है। और ये हलवा ज़्यादा बनने में भी टाइम नहीं लगता है, आधे घंटे में बनकर तैयार हो जाता है। तो वीडियो शुरू करने से पहले आप लोग से निवेदन करती हूँ कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी दबा लें ताकि हमारे आने वाले नई रेसिपीज़ को आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम एक के जी गाजर लिए हैं। हम लाल वाला गाजर लिए हैं। गाजर को हम अच्छे तरह से छील के धो लिए हैं और एकदम फ्रेश ताज़ा गाजर हम ले लिए हैं। तो अब हम इसे क्या करेंगे कि इसे कद्दूकस कर लेंगे। तो कद्दूकस हम एकदम पतले वाले से नहीं करेंगे, मीडियम साइज़ वाले से कद्दूकस कर लेंगे इसे। अच्छे से हम इसे एक एक करके कद्दूकस कर लेंगे और हम इसे गाजर के ऊपर नीचे वाले जड़ को हटा देंगे और फिर कद्दूकस करेंगे। ध्यान रहे, मोटे वाले से नहीं करेंगे, एकदम मीडियम साइज़ वाले से हम इसे ग्रेट करेंगे। और ये देखिए हमारा गाजर जो है एकदम अच्छे तरह से ग्रेट हो गया है। अब हम इसका पानी नहीं निकालेंगे और इसी तरह से हम इसे पहले भून लेंगे अच्छी तरह से। तो सबसे पहले हम कढ़ाई लिए हैं, कढ़ाई में हम डालेंगे दो बड़े चम्मच से घी। घी डालने के बाद हम इसे पिघलने देने देंगे। घी को हम ज़्यादा गर्म नहीं करेंगे, हल्का सा जब हमारा घी पिघल जाए, पिघलने के बाद हम इसमें दो तेज़पत्ता डाल लेंगे। तेज़पत्ता से जो है गाजर का हलवा का बहुत अच्छा टेस्ट आता है। तो साथ में हम दो छोटी इलायची को तोड़कर डाल लेंगे और डालने के बाद हम घी को पिघलने देने देंगे। जब हमारा घी पिघल जाएगा तो हम इसमें डाल देंगे ग्रेट किया हुआ गाजर। गाजर हम डालकर 10 मिनट तक बहुत अच्छे से गाजर को भूनेंगे। ध्यान रहे, जब भी गाजर ले तो लाल वाला ही गाजर ले, इससे हलवा का जो टेस्ट है वो बहुत अच्छा आता है। तो हम लाल वाला ही गाजर लिए हैं और इसे अच्छे से ग्रेट करने के बाद हम इसे 10 मिनट तक घी के साथ भूनेंगे और लगातार हम इसे चलाते हुए भूनेंगे ताकि हमारा गाजर जो है एकदम बढ़िया से परफेक्ट तरीके से भूनकर तैयार हो। तो हम हाई फ्लेम पर ही इसे भून रहे हैं और इसे हम कंटिन्यू चला के भूनेंगे। अगर आपको बीच-बीच में चलाना है तो आप इसे धीमा आंच कर दें, लेकिन हम इसे कंटिन्यू चला के भून रहे हैं तो हम इसे हाई फ्लेम पर ही भून रहे हैं ताकि हमारा गाजर जो है एकदम बढ़िया तरीके से भून कर तैयार हो जाए। और जैसे जैसे हम गाजर को भूनते हैं वैसे वैसे गाजर का जो है हमारा कलर एकदम से चेंज होते जाता है और एक अच्छी सी खुशबू आती है। और जब इसका पानी अच्छी तरह से सूख जाए और इसका कलर जो है चेंज हो जाए और एक अच्छी सी खुशबू आने लगी तो समझिए तो कि हमारा गाजर जो है एकदम भून कर तैयार हो गया है। और इसे छनछनाहट का आवाज़ जो आता है वो बंद हो जाए तो फिर हमारा गाजर जो है भून कर तैयार हो जाता है। तो फिर हम इसमें डाल ले रहे हैं दो बड़े चम्मच से दूध का मलाई। दूध के मलाई डालने से हलवे का जो टेस्ट है वो बहुत ही अच्छा आता है, एकदम परफेक्ट बनकर तैयार होता है हमारा हलवा। तो हम मलाई डाल के 10 मिनट तक गाजर के साथ भून लिए हैं और साथ में हम इसके बाद डाल दे रहे हैं एक लीटर दूध। एकदम फुल क्रीम वाला दूध डालें, इससे बहुत ही अच्छा हलवा जो है बनकर तैयार होता है। तो हम दूध डालकर इसे हम पकने के लिए छोड़ देंगे। 15 से 20 मिनट लगता है दूध को सूखने में। तो हाई फ्लेम कर लेंगे और हम गाजर को दूध के साथ अच्छे से पकाएँगे और हर पाँच मिनट में इसे अच्छे तरह से चलाते रहेंगे ताकि हमारा जो गाजर का हलवा है बहुत अच्छे से बनकर तैयार हो। इस तरह से हम इसे बीच बीच में पाँच पाँच मिनट में चला ले रहे हैं और पंद्रह से बीस मिनट तक इसे पका रहे हैं। एकदम से दूध जब तक सूख ना जाए गाजर के साथ तब तक हम इसे पकाएँगे। थोड़ा टाइम लगता है लेकिन ये जो टेस्ट है गाजर का वो बहुत ही टेस्टी बनकर रेडी होता है हमारा हलवा। तो इस तरह से दूध के साथ जो पककर मावा जो तैयार होता है उसका एकदम अलग टेस्ट आता है। और हम इसे कंटिन्यू चलाते हुए पकाए हैं और हमारा जो दूध है आधा सूख गया है और अभी आधा पकना और बाकी है तो इसे हम बीच बीच में चलाते हुए पका रहे हैं और साथ में हम डाल ले रहे हैं किशमिश। आप ड्राई फ्रूट्स में काजू बादाम भी ऐड कर सकते हैं, हम सिर्फ़ किशमिश डालकर बना रहे हैं क्योंकि हमारे बच्चे को जो है ड्राई फ्रूट्स पसंद नहीं है हलवे में तो इसलिए सिर्फ़ हम किशमिश डालकर ही बना रहे हैं। बाकी आप अपने मनपसंद का कोई भी ड्राई फ्रूट डाल सकते हैं। साथ में मैं 200 ग्राम चीनी डाल ले रही हूँ। एक के जी गाजर में मैं एक लीटर दूध डाली हूँ और मैं डाली हूँ 200 ग्राम चीनी। चीनी आप अपने अनुसार और कम ज़्यादा ऐड कर सकते हैं और इस तरह से हम चीनी डालने के बाद अच्छे तरह से पका लेंगे। चीनी डालते ही ये और पतला हो जाता है क्योंकि चीनी घुलता है तो पानी पानी हो जाता है। तो इस तरह से थोड़ा और हम इसे टाइम देंगे और एकदम पेशेंस के साथ ही हलवा को भूनते हुए हम पकाएँगे। और ये देखिए एकदम परफेक्ट तरीके से हमारा हलवा अच्छे तरह से सूख कर तैयार हो गया है। दूध, गाजर एक साथ अच्छे तरह से सूख कर तैयार हो गया है। तो फिर हम इसमें डाल देंगे एक चम्मच घी। घी आप अपने अनुसार कम ज़्यादा और रख सकते हैं। और घी डालने के बाद हम इसे 10 मिनट तक और अच्छे तरह से हलवा को भूनेंगे ताकि जो हमारा हलवा का कलर है वो एकदम परफेक्ट तरीके से है और टेस्ट भी अच्छे तरीके से आए। तो इस तरह से हम भून कर रेडी कर लेंगे हलवा को। और जब हमारे कढ़ाई से घी छोड़ने लगे तब हमारा समझिए हलवा बनकर तैयार हो गया है। तो इस तरह से अब हमारा हलवा एकदम परफेक्ट तरीके से बन चुका है। अब हम इसे गर्मा गर्म सर्व करेंगे। ये देखिए कितना अच्छा कलर बनकर आया है हमारा। तो इस तरह से हमारा हलवा तैयार हो गया है। अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आए तो लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करना नहीं भूलिएगा और इस तरह से अपना हलवा ज़रूर बनाइएगा। और हम इसे सर्व करने के लिए निकाल दिए हैं। ऊपर से थोड़ा हम इसे सजा लेंगे। थोड़ा सा हम क्रश किया हुआ मावा डाल ले रहे हैं और इसे हम सजा ले रहे हैं। आप चाहे तो ड्राई फ्रूट से भी सजा सकते हैं। और इस तरह से अपने घर में ज़रूर ट्राई कीजिएगा। मैं मिलूँगी नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।